नमस्कार आप देख रहे हैं SBR News 1 और मैं हूँ आपके साथ अनुकमा खोबरे और उकरते खास खबरों की और पुरेना घुगली स्थानी लाला केशर राम नारंग छेतरी कीडांगन में आईजित 50 वर्ष के उपर के भूत पूर्व क्रिकेट खिलाडियों ने लिजेंट क्रिकेट प्रतियोगिता में जम कर अपना दम दिखाया एक दिवसी प्रतियोगिता में महराजगंज लिजेंट वॉर्यर्स वर घुगली ब्लास्टर के बीच खेला गया घुगली के कप्तान दिवाकर थान तिवारी ने टॉस जीत कर अपनी छेतर रक्षन का निर्ड़े लिया मैच का उखाटन सदर विधायक जैमंगल कनोजे ने खिलाडियों से परीचे प्राप्त कर किया 16 ओवर की समीती मैच में महराजगंज के टीम ने पहले बल्लेबाजी करते वे तीन विकेट खोकर 128 रन का लक्ष घुगली के समक्ष रखा इसके जवाब में घुगली लिजेंट बलास्टर ने एक विकेट खोकर मात्र 13 ओवर में ही अपना लक्ष साथ लिया समापन समहारों के मुख्य अतिती अपर्च जिलाधिकारी कुंज बिहारी अग्रिवाल ने विजेता टीम के कप्तान दिवाकर तिवारी तथा उप विजेता टीम के कप्तान अविनाश त्रिपाठी को ट्रोफी व पुरसकार से सम्मानित किया इस असर पर उन्होंने कहा कि इस तरह के आयोजन होना चाहिए जिसे फिट इंडिया की परिकल्पना सार्थक होगी प्रतियोगीता के आयोजक संदीप पांडे प्रयोजक ध्रू कुमार श्रिवास्तो सपानेता हरेंद्र कृष्णा त्रिपाठी भरत शुकला आदिलोग मुख्य अतिती विशिष्ट अतिती उमेश श्रिवास्तो को अंगवस्तर देकर सम्मानित किया गया सुबे की योगी सरकार गायों के संद्रक्षन के लिए लगातार सक्त कदम उठा रही है सरकार के आदिशों का असर भी होता दिख रहा है लेकिन कहीं न कहीं कोई ऐसा मामला सामने आ जाता है जो सारे किये कराये में पानी फेर देता है ताज़ा मामला गाजीपूर थाने के मालवाद रोड पर कच्रा फैक्टरी का है जहां कोड़े के धेर में गाय के शव को जलाने का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया है वीडियो वाइरल होने के बाद बजरंग दल के कारेकरताओं ने फैक्टरी के पास बने डंपिंग वार्ड में पहुच कर हंगामा कर दिया जिसके बाद जिला प्रिशासन ने पहुच कारवाई कर भरोसा दिलाया तब जाकर मामला शांत हुआ बता दे नगरपालिका के मलाका रोड पर बने डंपिंग यार्ड में जलते वे कुड़े के धेर पर नगरपालिका के करमचारियों ने गाय का शव फेक दिया जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया है मामला बढ़ता देख नगरपालिका के अधिशासी अधिकारी, स्टीम और तहसलदार ने मौके पर पहुच कर मामले में ठोस कारवाई करने का भरोसा दिलाया नगरपालिका सीव ने बताया कि मामले में दोशी आठ करमचारियों के खिलाफ FIR दर्स कराई जाएगी मामला बढ़ता देख निए लगाई कर देख नगरे हो जाएगा लेकिन फूरा है अपने आप पाई आप पैदाए जाती है 17 मार्च को पुलिस अधिक्षक गोंडा शैलेश कुमार पांडे को गोपनी सूचना प्राप्त हुई कि जनपत गोंडा के नवाब गंज इस्थित भारती स्टेट बैंक के कुछ खाता धारकों के खातों में संधिक्त तौर पर धनरासी इस्थनांतरित हो रही है जिसमें नवाब गंज शेतर के ग्राहक सेवा केंदर के संचालक की संलिप्तिता है इस गोपनी सूचना की जाज पुलिस अधिक्षक गोंडा ने SOG टीम के माध्यम से कराई सूचना प्रमारित होने पर थाना नवाब गंज में एक्ट पंजिक्रत किया गया जिसके क्रम में थाना नवाब गंज वा SOG टीम द्वारा सरकारी कर्मचारियों की कूट रचीत आईटी बनाकर जीपी एफ के नाम पर फर्जी तरीके से पैसा गबन करने वाले गिरोह के प आज सदस्यों को गिरफतार किया गया गिरफतार अभियुक्त अरुन वर्मा चकबंदी विभाग गौरकपूर में एकाउंटेंट के पत पर तैनाथ है जिसके द्वारा अपने साथी कर्मचारी पुनित श्रिवास्तों के साथ मिलकर फर्जी सरकारी कर्मचारियों की लैप मौरिया के माध्यम से इस्थानांत्रित कर लिए जिनमें से अब तक 45 खातों को चिन्हित किया गया है उक्त खातों में विगत 3 वर्षों में 6 करोड रुपियों से जादा इस्थानांत्रण इस गिरोह त्वारा किया जा चुका है अभियुक्त अरुन वर्मा राजिश्पा मांट के गाउं दर्वे में आज मैदानी जंग विशाल कुष्टी दंगल का आयोजन किया गया कारकर्म के आयोजक पपु पहलवान अध्यक्ष अखाड़ा पीपल वाला ने बताया कि इस कुष्टी दंगल का आयोजन उन्होंने सत्तिवीर सीही उर्फ सत्तो पहलवान की स इसमें राजस्थान दिल्ली हरियाना पंजाब एवं विदेश से कुष्टी लड़ने के लिए पहलवान आये हैं आखरी कुष्टी जितने वाले पहलवान को कमीटी की तरफ से 5 लाक नगत एवं फॉर्म ट्रेक ट्रेक्टर वगूर जिद्दी जानी थी दंगल में महीला पहलवान भी आई थी दंगल में कुष्टी बंटी पहलवान वा गबर पहलवान के मध्य बराबरी पर रही गौरो पहलवान तरोली वर वीरू पहलवान जावरा के मध्य बराबरी पर रही वही दंगल में सुरक्षा व्यवस्था के लिए आधा दर्जन से अधिक स्थानो का पुलिस बन लगाया गया था फिलाल के लिए इतना ही ख़परों का सिलसला लगातार जा रही है आप बने रहे एस्पिया न्यूस वन के साथ नमस्कार